सुप्रभातम। आज हम कक्षा द्वितीय गणित विषय में अंकों का ज्ञान करेंगे। अंकों के ज्ञान से पहले हमने अवधारणा के अंतर्गत लंबा बोना, कम अधिक, पूरा आधा, ऊँचा नीचा, इनका हमने अवधारणा के अंतर्गत जानकारी प्राप्त की है। आज अपने एक से बीस तक अंकों को बोलना व उतने ही आगे गोले बनाना, ये क्रम पूरा करेंगे। यहाँ पुस्तक की सहायता से पढ़ते हैं। यहाँ एक लिखा है अंक में, उसके आगे शब्दों में लिखा है ए क। ये वर्ण है, हिंदी के वर्ण है, ए और क। ये शब्दों में है और ये अंकों में है। यहाँ पढ़ करके उतने ही गोले बनाने हैं। यहाँ एक लिखा है तो यहाँ एक गोला बनाना है। अब यहाँ देखते हैं ये दो लिखा है, क्या लिखा है? दो। और यहाँ शब्दों में दो लिखा है, the the के ओ की मात्रा लगाकर दो लिखा है। यहाँ दो गोले बनाएँगे। रोक दियो थे। दो के आगे दो गोले बनाने हैं, ऐसे एक और ये दो। अब दो के बाद गिनती में एक अंक जोड़ने पर तीन बनता है। ये अंकों में तीन है और ये शब्दों में तीन है। तय और तय के बड़ी ई की मात्रा लगा के ती और न। तो यहाँ अपने तीन गोले बनाएँगे, एक, दो और ये तीन। ये अंकों में हो गया और ये शब्दों में हो गया और आगे जितने अंक है उतने ही गोले बना दिए। अब तीन के बाद गिनती में चार आता है, ये अंकों में चार है, ये शब्दों में चार है। और चार गोले बनाने हैं, एक, दो, तीन और चार। चार में एक जोड़ते हैं तो आगे वाला अंक पाँच बनता है। यहाँ ये पाँच अंक लिखा है और आगे ये शब्दों में लिखा है पा और च, प के आ की मात्रा चंद्र बिंदु। तो यहाँ कितने गोले बने हुए हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच। ये पाँच गोले हैं। ये शब्दों में पाँच लिखा हुआ है और ये अंकों में लिखा हुआ है। अब आपको पुस्तक में गृह कार्य के रूप में अंक देखने हैं, शब्दों में पढ़ना है, फिर उतने ही गोले बनाकर ये गृह कार्य करना है।
एक से बीस तक अपने ये अंकों में गिनती लिखी हुई है, शब्दों में गिनती लिखी हुई है, इसको पढ़ना है और आगे उतने ही गोले बनाकर गृह कार्य में पूरा करना है। यहाँ आपको अभ्यास पुस्तिका में गृह कार्य में ये चित्र बनाए हुए हैं, चित्रों को गिनकर अंक बनाने हैं, ठीक है। और नीचे प्रश्न में आपको अंक पहचान कर गोले या वस्तुओं के चित्र बनाइए। इतने चित्र बनाने हैं, दो लिखें तो दो चित्र बनाने हैं, चार लिखें तो चार चित्र बनाने हैं। ये भी आपके लिए गृह कार्य है।